बच्चों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का गणित की कक्षा में। आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं के गणित में अध्याय 8 के अंतर्गत प्रश्नावली 8.2, जिसमें हम पढ़ेंगे द्विपदी व्यंजक के गुणनखंड और बहुपदी व्यंजकों के गुणनखंड। तो चलिए शुरू करते हैं अध्याय 8 प्रश्नावली 8.2 के सवाल। बच्चों देखिए, यहाँ पर प्रश्नावली 8.2 में पहला सवाल दिया हुआ है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर आपको रिक्त स्थान दिया हुआ है, लेकिन हम इसको पूरा हल करने जा रहे हैं। आप रिक्त स्थान को प्रश्न देखकर भरिएगा। चलिए, इसमें आपको गुणनखंड करना है इसका। तो इसमें क्या करेंगे हम, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक से घात दो धन पाँच एक से घात तीन, ये द्विपदीय व्यंजक है। एक पद ये है और एक पद ये, दोनों मिला के दो पद। तो देखिए यहाँ पर एक से घात दो, यहाँ पर एक से घात तीन है। हम दोनों में कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पर भी एक से घात दो है, यहाँ पर भी एक से घात दो है, वो बाहर निकल जाएगा। एक से घात दो ये बाहर निकल गया, बचा क्या अंदर में एक, यहाँ पर एक से घात दो बाहर निकल गया तो एक बचा, एक धन यहाँ पर क्या बचा है पाँच, और एक से घात दो बाहर निकल गया है तो ये बचा एक एक। इस प्रकार से इसे गुणन खंडन हो गया किस रूप में, एक से घात दो और कोष्ठक में एक धन पाँच एक्स। आइए देखते हैं इसी प्रश्न क्रमांक एक के सी को। सी में दिया हुआ सत्ताईस ए बी के घात दो धन अट्ठारह ए बी सी। ध्यान से देखिए दोनों पदों को, इस पद में सी है, इस पद में सी नहीं है, इसलिए हम सी को बाहर निकालने के बारे में बात करेंगे ही नहीं। यहाँ पर देखिए बी है, बी की घात दो है, यहाँ पर बी है, इसलिए बाहर बी निकलेगा एक। यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, तो ए भी हम बाहर निकाल सकते हैं। अब अंकों को देखिए, यहाँ पर सत्ताईस है, यहाँ पर अट्ठारह है। सत्ताईस और अट्ठारह का सबसे बड़ा गुणनखंड क्या होगा जो दोनों को एक साथ भाग दे सकता है, तो वो है नौ। तो यहाँ से नौ निकलेगा, यहाँ से नौ निकलेगा, पहले नौ निकाल लेते हैं बाहर, नौ निकल गया। यहाँ से भी ए निकलेगा, यहाँ से भी ए निकलेगा, ए भी बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ से बी निकलेगा, यहाँ से बी निकलेगा, यहाँ बी घात दो है लेकिन यहाँ पर केवल बी है, इसलिए हम बी बाहर निकालेंगे। अब देखिए यहाँ पर तो सी है नहीं, यहाँ पर सी है, सी हम बाहर नहीं निकाल सकते। अब बचा क्या हो देखते हैं, यहाँ पर से नौ निकल गया है, नौ तिया सत्ताईस होता है, तीन गुना नौ के रूप में था सत्ताईस, यहाँ बचा अब तीन, ये बाहर निकल गया है, एक बी भी बाहर निकल गया, तो बचा क्या बी। बीच में धन चिन्ह, धन लिखेंगे।
अब यहाँ क्या बाहर निकला, नौ बाहर निकल गया तो दो बचा है, दुनिया दुनिया अट्ठारह होता है, है ना। ए निकल गया, बी निकल गया है, तो क्या बचा, सी। इस प्रकार से ये हमारा गुणन खंडन हो गया, नौ ए बी और ब्रैकेट में तीन बी धन दो सी। बच्चों यहाँ पर देखिए आप लोग, बारह ए बी घात दो सी धन आठ ए बी सी घात दो ऋण दस एक घात दो सी। यहाँ पर क्या कॉमन निकलेगा, ध्यान से देखिए, बारह आठ और दस में क्या कॉमन निकलेगा, दो। बारह चार से भी भाग जा सकता है, आठ भी चार से भाग जा सकता है, लेकिन दस चार से भाग नहीं जाएगा। ये दो से भाग जाएगा, ये भी दो से भाग जाएगा, आठ और दस भी दो से भाग जाएगा। तो हम दो बाहर निकाल देखिए यहाँ पर ए है, यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है, तो ए भी बाहर निकल जाएगा। ठीक है, अब देखिए बी, यहाँ पर बी है, यहाँ पर बी है, लेकिन यहाँ पर बी नहीं है, इसलिए बी बाहर नहीं निकलेगा। सी देखिए यहाँ पर सी है, यहाँ भी सी, यहाँ भी सी है, तो हम सी भी बाहर निकाल देंगे। अब चलिए देखते हैं बचा क्या। यहाँ पर दो निकल गया बाहर, तो क्या बचेगा, छः बचेगा। दो छः का बारह होता है। ए बाहर निकल गया है, सी बाहर निकल गया है, बचा क्या, बी की घात दो। यहाँ हम लिखेंगे धन, यहाँ से दो बाहर निकल गए हैं आठ से, बचा क्या, चार। चार दूनी आठ होता है, चार बचा। ए बाहर निकल चुका है, सी बाहर निकल चुका है, एक सी बाहर निकला है, एक सी बचा हुआ है, तो यहाँ बचा बी सी, बी बचा है, है ना, और दो सी है, एक सी की घात दो है, एक सी बाहर निकल गया है, एक सी बचा यहाँ पर। अब ऋण, चूंकि ऋण है यहाँ पर, ऋण पाँच लिखेंगे। पाँच क्यों लिखेंगे, क्योंकि दो पंचे दस होता है, दो बाहर निकल चुका है दस में से, तो पाँच बचा। अब देखिए यहाँ पर ए बाहर निकल चुका है, दो एक घात दो है, इसलिए यहाँ पर ए बचेगा बस, सी भी सी बाहर निकल चुका है, इसलिए अब यहाँ पर सी नहीं बचेगा। तो अब ब्रैकेट बंद कर देते हैं। ये हो गया इसके गुणन खंडन। क्या क्या आया, दो ए सी ब्रैकेट में छः बी घात दो धन चार बी सी ऋण पाँच ए। इस प्रकार से हम इसका गुणन खंडन करेंगे। रिक्त स्थान को भरेंगे, आपके लिए रिक्त स्थान दिया हुआ है, हमें पूरा बना दिए यहाँ पर। बच्चों अब आइए देखते हैं द्विपदी व्यंजक के गुणनखंड। इसके अंदर गुणन खंडन कीजिए लिखा हुआ है, देखिए कैसे करेंगे गुणन खंडन। यहाँ पर चार ए एक्स एक पद है और छः एक घात दो वाई एक पद है। जैसे अभी किए खाली स्थान में, उसको वैसे यहाँ पर भी करना है। हम इसको हल करेंगे।
यहाँ देखिए अंकों में यहाँ पर गुणांक चार है, यहाँ पर गुणांक छः है। चार और छः के महत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, दो। दो हम पहले बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है, तो ये हम भी हम बाहर निकाल लेंगे। अब बचा क्या उसको लिख देंगे। यहाँ पर क्या बचा, दो, दो दूनी चार हो तो दो बचा और ए बाहर निकल गया इसलिए बचा एक्स। धन है बीच में, धन चिन्ह लगा देंगे। यहाँ पर से दो बाहर निकल गया है, तीन बचा, ए बाहर निकल गया है, लेकिन एक ए बचेगा क्योंकि एक घात दो है, और वाई। ये हमारा उत्तर है इसका। एक और प्रश्न देखते हैं इसी सवाल का, सी। देखिए पी क्यू की घात दो आर ऋण दो क्यू की घात दो टी। देखिए इसमें क्या क्या बाहर निकाल सकता है। यहाँ पर पी है लेकिन यहाँ पर पी नहीं है इसलिए पी बाहर नहीं निकलेगा। यहाँ पर क्यू की घात दो, यहाँ पर क्यू की घात दो है इसलिए क्यू की घात दो बाहर निकलेगा। यहाँ पर टी है, यहाँ पर आर है, दोनों अलग अलग चर हैं इसलिए बाहर नहीं निकलेगा। अब बचा क्या लिख देते हैं यहाँ कोष्टक में, यहाँ पी बचा हुआ है क्योंकि पी बाहर नहीं निकला है, क्यू के घात दो बाहर निकल गया है, अब आर बचा हुआ है, बीच में ऋण चिन्ह ऋण लगा देंगे, दो बाहर नहीं निकला है इसे लिखेंगे क्यू घात दो तो बाहर निकल गया है, अब बचा है टी। इस प्रकार से इसका गुणन खंडन हो गया। बच्चों ऐसे ही और भी सवाल दिए हुए हैं, हम ए और सी हल किए हैं, A B C D E जो भी दिया हुआ है उसको आप इसी प्रकार से हल करेंगे। चलिए अब इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन। देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन, बहुपदीय व्यंजकों का गुणन खंडन हमको करना है यहाँ पर समूहीकरण विधि से। प्रश्न तीन दिया हुआ है, समूहीकरण विधि से गुणन खंडन कीजिए। और इसमें ए हमारा पहला प्रश्न है, दो एक्स घात दो वाई धन छः एक्स घात दो वाई धन चार एक्स धन बारह वाई। बच्चों यहाँ पर देखिए छः एक्स घात दो वाई लिखा हुआ है आपके पुस्तक में, और मुझे लगता है कि घात यहाँ पे ना होके यहाँ पे होना चाहिए, तो आप भी देख लीजिएगा, अपने पुस्तक में सुधार लीजिएगा, ये घात एक्स में ना होके वाई में होगा, तभी ये सवाल का उत्तर सही आ सकता है। अब चलिए समूहीकरण करते हैं हम, दो दो पदों का समूह बनाएंगे, ये दोनों पद और ये दोनों पद। अब दोनों पद में जो जो कॉमन है उसको हम बाहर निकाल लेंगे और इस सवाल को हल करेंगे। आइए हल करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या क्या कॉमन है, दो, छः में भी दो है, दो गुना तीन के रूप में, यहाँ पर एक्स है वाई है, यहाँ पर एक्स और वाई है, तो दो एक्स वाई हम बाहर निकाल लेते हैं, दो एक्स वाई ये बाहर निकल गए यहाँ से, दो एक्स वाई बाहर निकल गया, यहाँ बचा क्या, एक एक्स बचा क्योंकि एक्स से घात दो है, बीच में धन चिन्ह धन लिख लेंगे। यहाँ से छः से दो बाहर निकल गया है, दो गुना तीन के रूप में था छः, बाहर निकल गया दो, तो क्या बचा तीन, एक से तो बाहर निकल गया है और एक वाई भी बाहर निकल गया, इसलिए बचा क्या वाई। यहाँ बीच में धन चिन्ह धन लिख लेंगे। अब यहाँ देखिए चार और बारह में कॉमन क्या है चार, चार निकल गया बाहर, इसमें से बचा क्या अंदर एक्स, यहाँ से चार निकल गया बाहर, क्या बचा तीन और वाई। अब देखिए इसमें ये और ये दोनों कॉमन है, इसको हम बाहर निकाल लेंगे, इसको लिखेंगे एक्स धन तीन वाई, ये दोनों को हम बाहर निकाल लिए, बचा क्या अंदर दो एक्स वाई ये वाला पद धन चार, ये ये दोनों ये और ये दोनों एक जैसे हैं, इसलिए हम दोनों को बाहर ले आए एक साथ, और बचा क्या दो एक्स वाई धन चार, ये बचा। तो ये उसका हो गया गुणन खंडन इस सवाल का ए का समूहीकरण विधि से। ऐसे ही समूहीकरण विधि से आपको बाकी सवालों को भी हल करना है। आइए देखते हैं इसी प्रश्न का एक और सवाल। देखिए प्रश्न क्रमांक तीन का ई सवाल, ई दिया हुआ है एक्स, एक्स धन तीन धन आठ एक्स धन तीन, इसमें से हमको गुणन खंडन करना है। तो चलिए गुणन खंडन करते हैं। यहाँ देखिए एक्स धन तीन, यहाँ एक्स धन तीन दोनों में कॉमन है, हम इसको बाहर निकाल लेंगे। एक्स धन तीन दोनों में है, बचा क्या आप दूसरे कोष्टक में एक्स धन आठ, यही हमारा उत्तर है। बस इतना ही करना है यहाँ पर। चलिए प्रश्न और देखते हैं। एफ, एफ छोड़ देते हैं, जी देखते हैं। जी आपको दिया हुआ है बच्चों दो एम, फिर ब्रैकेट में दिया है एल ऋण एम धन तीन एल ऋण एम। इसमें देखिए आप एल ऋण एम यहाँ पर भी है, एल ऋण एम यहाँ पर भी है, दोनों को हम बाहर निकाल लेते हैं तो ये हो जाएगा एक कोष्ठक में एल ऋण एम और दूसरी दोनों यहाँ पर एल ऋण एम, यहाँ पर एल ऋण एम बाहर निकल गया, बचा क्या दूसरे कोष्ठक में दो एम धन तीन एम, ये आपका उत्तर है। इसी प्रकार से prashnawali 8.2 के सभी सवालों को आप हल करेंगे। कुछ उदाहरण भी आपको दिया हुआ है, बहुत सुंदर ढंग से उन उदाहरणों को भी आप बार-बार बनाकर प्रैक्टिस करेंगे तो यह प्रश्नावली आपको आसान लगेगा। तो प्रश्नावली 8.2 के साथ adhyay 8 यहीं पर समाप्त होता है। मिलेंगे आपके साथ नए अध्याय में यानी अध्याय 9 में बहुत जल्द। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, नमस्कार।